हेलो फ्रेंड्स, मैं Anjali Singh आपके लिए एक नया और बहुत मज़ेदार सा गेम लेकर आए हैं। आज का गेम हमारा karwachauth स्पेशल गेम है। तो इसकी तैयारी के लिए आपको क्या करना है, रेडी करेंगे एक पेपर। यहाँ पर हमने इस पेपर को रेडी कर लिया है। एक साइड लिखना है आपको करवा, दूसरी साइड लिखना है उसके सामने चौथ। तो जितनी बार आप करवा लिखेंगे उसके सामने उतनी बार ही आपको चौथ लिखना है। लगभग दस बार या पंद्रह बार ही karwachauth लिखिएगा, उससे ज्यादा नहीं, क्योंकि जब उससे ज्यादा अगर आप karwachauth लिखेंगे पंद्रह से ज्यादा तो स्कोर बनाने में बहुत मुश्किल होता है और अच्छा स्कोर भी नहीं बनेगा, गेम भी ज्यादा मजा नहीं आता। तो फिफ्टीन टाइम ही आप karwachauth लिख करके इस पेपर को रेडी कर लीजिए। अब हमें लेना है एक डाइस और चाहिए होंगे कुछ कॉइन्स। कॉइन के जगह आप राजमा या चना भी ले सकते हैं। तो इन चीजों से गेम हो गया तैयार। अब इस गेम को कैसे खेलना है, वन बाय वन मेंबर आएंगे गेम खेलने के लिए। वन मिनट का टाइम रखा है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। प्लीज वीडियो को पूरा देखिएगा क्योंकि इस गेम का स्कोरिंग पार्ट भी बहुत इंटरेस्टिंग सा है। जब आप वीडियो पूरा देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि लास्ट में हमने इसका स्कोर कैसे निकाला। काउंट करने के लिए कोई चीज रख लीजिएगा ताकि कंफ्यूजन ना हो। जैसे करवा के लिए हमने ये रख दिया, चौथ के लिए ये। एक बार हमें एक चांस खेलनी है करवा के लिए तो दूसरी चांस खेलेंगे हम चौथ के लिए। आपको गेम खेल के दिखाते हैं और अच्छे से समझ में आ जाएगा। मेरा वन मिनट का टाइम स्टार्ट होते ही गेम खेलना शुरू करेंगे। चलेंगे डाइस। सबसे पहले खेलना है करवा के लिए। आया नंबर सिक्स, काउंट करेंगे one two three four five six. इसके सामने हमें एक सिक्का रख देना है। अब हम खेलेंगे चौथ के लिए। वन टू थ्री फोर, ये सिक्का आ गया। अब करवा के लिए वन टू थ्री फोर। अब हमें खेलना है चौथ के लिए वन टू। तो फटाफट हमें गेम खेलते जाना है वन टू थ्री, जब तक हमारा चल रहा होगा वन मिनट का टाइम। अब चौथ के लिए वन टू थ्री फोर, सिक्का रख देंगे। अब करवा के लिए नंबर थ्री, वन टू थ्री। चौथ के लिए वन टू थ्री। तो लास्ट लास्ट में हमारे पे एक बार सिक्का आ गया। करवा के लिए खेलेंगे one two three four five. इसमें आ गया one two three four five. करवा। हमें फटाफट खेलते जाना है जब तक हमारा चल रहा होगा वन मिनट का टाइम। और अगर मेरा वन मिनट का टाइम यही हो जाता है स्टॉप, तो हमें भी हो जाना है स्टॉप। One two three four five six, और हम भी हो जाएंगे स्टॉप। अब हमें निकालना है स्कोर। स्कोर निकालने के लिए हमें मिलाने हैं पेयर। जैसे कि karwachauth होता है एक कंप्लीट शब्द, तो karwachauth के सामने हमें देखते हैं कि कितने हमने सिक्के लगे हैं। जैसे यहाँ पर फर्स्ट लाइन में कोई भी नहीं है और इसके सामने करवा है तो चौथ के सामने कोई सिक्का नहीं है। ये भी बाहर हो जाएगा, ये भी बाहर है और ये भी बाहर है। ये है कंप्लीट। करवा के सामने भी एक सिक्का है और चौथ के सामने भी एक सिक्का है, तो ये हमारा एक आ जाएगा। इसके सामने भी नहीं है, ये भी इनकम्प्लीट है। एक ये हो गया हमारा और तीसरा पेयर ये कंप्लीट है। तो यहाँ पर हमारे पास तीन पेयर कंप्लीट हुए karwachauth के। तो हमारे पास यहाँ पर हो गए छह सिक्के, यानी कि हम छह सिक्के तो देखेंगे पर पेयर के हिसाब से काउंट करेंगे तो हमारे पास हो गए तीन, वन टू थ्री। तो यही मेरा स्कोर हो गया। अब इसी तरीके से दूसरे मेंबर को बुलाना है, गेम कराना है। जिस मेंबर के सबसे ज्यादा कंप्लीट होंगे karwachauth के पेयर, वही मेंबर इस गेम को जीतेंगी। तो गेम बहुत मजेदार सा है। अगर किसी मेंबर के यहाँ पे karwachauth पे दो सिक्के आ जाते हैं, उसके सामने वाले पे भी दो सिक्के आ जाएंगे, तो यहाँ पर मेंबर के दो पेयर माने जाएंगे। तो इस तरीके से आपको स्कोर निकालना है। तो अपनी पार्टी में रखिए इस गेम को, सब मेंबर बहुत इंजॉय करेंगे। आपको मेरा ये आसान सा मजेदार सा गेम कैसा लगा मेरे कमेंट बॉक्स में के जरूर बताइए। वीडियो को लाइक करें, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। Thank you.